नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Rajasthan विधानसभा चुनाव में BJP और Congress पार्टी के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार जारी है। इस कड़ी में अब गहलोत सरकार में मंत्री Pratap Singh Khachariyawas का एक बड़ा बयान सामने आया है, या यूं कहें कि BJP पर हमला बोलते हुए खाचरियावास ने एक चौंकाने वाला बयान दे दिया है, जिसके बाद Rajasthan में राजनीतिक बवाल शुरू हो गया है। गहलोत सरकार में मंत्री Pratap Singh Khachariyawas ने BJP पर आरोप लगाते हुए कहा कि BJP वाले मूर्तियों को खंडित करके दंगा करवाना चाहते हैं, दंगा करवाने की बड़ी साजिश BJP की ओर से रची जा रही है। इतना ही नहीं, इसी कड़ी में उन्होंने कहा कि मैंने पुजारियों से रिक्वेस्ट किया है कि मंदिरों के ताले लगाए जाएं, रात में मंदिरों को खुला ना रखा जाए, क्योंकि BJP के लोग घूम रहे हैं, वो मूर्तियों को खंडित करके वहां पर दंगा करवाना चाहते हैं ताकि गहलोत सरकार पर आरोप लगे। BJP हिंदू मुस्लिम की राजनीति कर रही है, BJP धर्म की राजनीति कर रही है। ये तमाम बड़े बयान प्रताप खाचरियावास की ओर से दिए गए हैं। जाहिर तौर पर Rajasthan में विधानसभा चुनाव है और चुनाव बेहद करीब है। ऐसे में सत्ताधारी जो पार्टी है यानी Congress पार्टी, गहलोत सरकार वो खुद को रिपीट करने की कोशिश वहां पर कर रही है, लेकिन BJP ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है, जिसमें Congress पार्टी के जो घोटाले हैं, Congress पार्टी ने जिस तरीके से Rajasthan की जनता से तमाम वादे किए थे लेकिन वो वादे पूरे नहीं हुए, किस तरीके से मुख्यमंत्री ashok gehlot उनकी सरकार में मंदिरों को वहां पर तोड़ा गया है, आ, ये तमाम मुद्दे हैं जो कि Rajasthan की सियासत में खूब गूंज रहे हैं और BJP इन मुद्दों को भुनाने की पूरी कोशिश कर रही है। और यही वजह है कि अब इस तरीके से जो मंत्री हैं Pratap Singh Khachariyawas, उनकी बौखलाहट देखने को मिली है। उन्होंने न सिर्फ BJP पर आरोप लगाया है बल्कि यहां तक कह दिया है कि मैंने पुजारियों से रिक्वेस्ट किया है कि वो रात में मंदिर को खोले ना रखे क्योंकि BJP के लोग घूम रहे हैं।
BJP के इस षड्यंत्र से जनता सावधान हो चुकी है। हम लोगों से अपील कर रहे हैं कि सोशल मीडिया पर BJP जो नए नए वीडियो चलाती है, कुछ में कोशिश की गई मंदिरों में BJP के कार्यकर्ताओं ने अचानक, अब मैंने मंदिरों के पुजारियों से रिक्वेस्ट की है, अपने अपने मंदिरों में रात को ताला लगाओ। ये BJP के लोग घूम रहे हैं, BJP कार्यालय में बैठकर रणनीति बनाते हैं और जहां पे मूर्ति टूटती है पहले ये देखो कि वो कौन तोड़ रहा है। वो BJP का कार्य, वो BJP के नेता लोग ही करवाते हैं सब काम कि जैसे दंगा फसाद हो जाए, झगड़ा हो जाए और सारा नाटक एजेंडा। तो भाई आप अपने काम पे लड़िए ना, आप क्यों इस एजेंडे पर आ गए वापस? क्योंकि आपके पास सिर्फ एक एजेंडा है, और आप उस एजेंडे पर काम करना चाहते हो। Rajasthan का मुख्यमंत्री ashok gehlot सनातन धर्म को मानता है, Pratap Singh Khachariyawas सनातन धर्म को मानता है। आप कैसे ये बात कह सकते हैं? आपको किसने चार्ज दिया और आप होते कौन है? इस तरह की भाषा बोल के बार बार तुष्टिकरण, तो तुष्टिकरण तो तेरा खुद का हो गया, क्योंकि आप खुद बेईमान हैं, आप में होड़ लगी हुई है झूठ बोलने की। लीडरशिप का क्राइसिस शुरू हो गया BJP में, लड़ाई शुरू हो गई और इतनी जबरदस्त लड़ाई शुरू हो गई कि आश्चर्य की बात है, जयपुर के विद्याधर नगर में जो नई कैंडिडेट आती है वो पहले वहां पर टिकट अपोजिशन लीडर को भी मिल रहा था, पहले टिकट काटती है राजवी साहब का, बाद में कोई एक और कैंडिडेट इनके बड़े लीडर लड़ रहे थे, उनका दो जनों के टिकट काट के खुद लेती है टिकट।
साफ तौर पर खाचरियावास की जो कहीं ना कहीं एक चुनावी बौखलाहट थी वो उनके बयानों में देखने को मिली। BJP पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि BJP के नेता अपने दफ्तर में बैठकर दंगा करने की रणनीति बनाते हैं। इतना ही नहीं, ये पार्टी हिंदू मुस्लिम पर राजनीति करती है और चुनाव के समय हर बार धर्म को मुद्दा बनाती है। देश को BJP से सावधान रहना चाहिए, ये भी उनकी तरफ से कहा गया है। बात अगर Rajasthan की की जाए तो Rajasthan में Congress पार्टी के लिए मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं, क्योंकि एक तरफ Rajasthan में Congress पहले ही दो धड़ों में बंट चुकी है। एक तरफ ashok gehlot का खेमा है तो दूसरी तरफ sachin pilot का खेमा है। हालांकि दिखाने की कोशिश ये हो रही है कि हम पूरी तरीके से साथ हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं साथ नजर नहीं आ रहा है। साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि लगातार जो Rajasthan Congress पार्टी के नेता हैं वो पार्टी छोड़ रहे हैं, BJP का रुख कर रहे हैं। इससे भी Congress पार्टी कहीं ना कहीं बौखलाई हुई है। लेकिन Pratap Singh Khachariyawas ने जिस तरीके से BJP पर ये आरोप लगाए हैं, उन्होंने ये कहा है कि हम लोगों से अपील कर रहे हैं कि सोशल मीडिया पर BJP जो नए-नए वीडियो चलाती है, कुछ में कोशिश की गई है कि मंदिरों में BJP के कार्यकर्ताओं ने अचानक जो है इस तरीके से वो घुसे हैं, मूर्तियों को तोड़ा है। अब उन्होंने आगे ये भी कहा कि अब मैंने पुजारियों से ये रिक्वेस्ट किया है कि अपने अपने मंदिरों में रात को ताला लगाओ। ये BJP के लोग घूम रहे हैं, BJP कार्यालय में बैठकर रणनीति बनाते हैं और जहां पर मूर्ति टूटती है पहले ये देखो कि वो कौन तोड़ रहा है। वो सब काम BJP के लोग करवाते हैं ताकि दंगा फसाद हो जाए। ये खाचरियावास का बयान है। हालांकि जिस तरीके से खाचरियावास ने BJP पर आरोप लगाया है, BJP ने भी इस पूरे मामले को लेकर पलटवार Congress पार्टी पर किया है। और आपको मैं ये बता दूं कि BJP ने इस बारे में एक वीडियो जो है जारी किया है और BJP प्रदेश प्रवक्ता जो हैं लक्ष्मीकांत भारद्वाज, उन्होंने पलटवार करते हुए कहा है कि खाचरियावास की सिविल लाइन से हार होने वाली है, क्योंकि उन्हें सिविल लाइन से टिकट मिला है, इसलिए वो इस तरह के उल जलूल बयान दे रहे हैं जिसे सीरियस लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि वो अपनी सीट से हार रहे हैं। ये BJP ने पलटवार किया है और एक तरीके से जवाब दिया है। तो कुल मिलाकर Rajasthan में जो सियासी बार पलटवार का दौर है वो जैसे जैसे चुनाव की तारीख करीब आ रही है वैसे वैसे काफी ज्यादा तेज होता नजर आ रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं Rajasthan Congress शासित राज्य है और मुश्किलें Congress पार्टी के लिए Rajasthan में बढ़ रही हैं। कई नेता पार्टी छोड़ चुके हैं, दो खेमों में Congress Rajasthan में बटी हुई है। लाल डायरी का मुद्दा हो, चाहे पेपर लीक का मुद्दा हो, चाहे विकास ना कराना हो, चाहे बेरोजगारी हो, महंगाई हो, इन तमाम मुद्दों को लेकर लगातार BJP रणनीति के तहत चुनावी मैदान में उतरी हुई है और जाहिर तौर पर यही वजह है कि इस तरीके की ये बौखलाहट देखने को मिल रही है, जहां पर BJP से मुकाबला करते करते Congress पार्टी के नेता जो मंत्री हैं मौजूदा सरकार में, वो इस बयान पर पहुंच गए हैं कि पुजारियों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि रात को मंदिरों का ताला लगाइए और BJP पर यह आरोप लगा रहे हैं कि BJP मंदिरों में जाकर मूर्तियों को तोड़ रही है ताकि दंगा फसाद हो, हिंसा हो और उसका आरोप Congress पार्टी पर लगे। हालांकि BJP ने भी जवाब दिया है, लेकिन ये कहीं ना कहीं आरोप प्रत्यारोप का दौर, ये चुनावी और जुबानी हमले कहां तक पहुंचेंगे चुनाव आने तक, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।